So friends, welcome back to my YouTube channel, Learn Science. आज हम अग्सफोर न्यू साइंस इन एव्रीडे लाइफ ग्लास एट का चैप्टर निम्बर टू, माइक्रो और्गेनिजम्स स्टार्ट करने जा रहे हैं। अभी तक हम लोग चैप्टर निम्बर वन, क्रॉप प्रड़क्शन एंड मेरिजमेंट को कवर कर चुके हैं। आपने उसे पढ़ लिया होगा, एक्सेसाइस प्लस कोशनासर भी हो चुके हैं। नहीं पढ़ा हैं तो कोई बात नहीं। मैं चैप्टर की प्लेलिस्ट की लिंग डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। आप उस पे क्लिक कीज़ें। आपको चारो पार्ट वहीं पे मिल जाएंगे। ओगी, चलिए, स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर, चैप्टर नूम्बर टू, यूनिट वन, फूड का ही चैप्टर है ये, माइक्रो और्गैकिंज्म्द्र, चैप्टर की नाम से की आपको पदा चलाय है कि हम इस चैप्टर में किन किन चीզों के बारे में पढ़ने वाले हैं। यूनि कि हम इस चैप्टर में माइक्रो किसी कहते हैं बहुत छोटा, इतना चोटा है कि आप उसे अपनी नेक्ट आइस से नहीं देख सकते हैं आपको उसे देखने के लिए किसी ना किसी माइक्रो स्कॉप का यूज करना होगा और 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 गैनिजम्स किसको बोलते हैं और गैनिसम्स का मतलब जीव वेसे जीव जो की बहुत ही माइक्रों हो, okay? यालि कि आज हम इस चप्टर में माइक्रो ओर्गेनिजम्स बिल्कुल वेसे जीव के बारे में इस चप्टर में पढ़ने वाले हैं जो बिल्कुल सुक्षम होते हैं, जो आप अपनी नेक डाय से नहीं देख सकते हैं, okay? पायर जाते हैं, useful microorganisms, कुछ microorganisms जो होते हैं, वो बहुत useful होते हैं, जिसकर कि हम use करते हैं, जैसे कि दही बनाने के ले, lactobacillus bacteria वगरे यूज होता है, harmful microorganisms, और ज़ादा तर जो microorganisms होते हैं, वो harmful होते हैं, हमारी body में disease करते हैं, तो हम इनके बारे में डीटेल में पढ़ने वाले और इसके एक-एक point को बिल्कुल अपने दिमाह में रख लेना है, okay, so, start कते हैं, there are variety of organisms on our planet, हमेरी book में क्या लिखावा है, कि हमारी जो planet है, आर्थ हम इसमें बहुत सारे organisms पाय जाते हैं, some such as the blue whale are extremely large, अगर आप blue whale को देखो, तो इसनी ही बड़ी होती हैं, whereas some such as amoeba are very tiny and cannot be seen with our naked eyes, और कुछ तो इतने चोटे होते हैं, कि आप उनको naked eyes से भी नहीं देख सकते हैं, समाहिए जे कि हमारी planet पे बहुत बड़े बड़े जानवर भी पाय जाते हैं, और बहुत चोटी जानवर भी पाय जाते हैं, look at the picture given below, नीचे आपको picture दी भी है, can you identify and name the organisms that has caused the bread to rot, क्या आप सकते हैं, क्या आइडेंटिफाइ कर सकते हैं, name बता सकते हैं, ना मता सकते हैं उस और गिनिसम्स का जिसकी जाए सी जो ब्रेड है वो खराब हो गई बताए यह तो आपको fresh bread दिखाई दे रही है, और यह वाली आपको rotten bread दिखाई दे रही है यापने देखा होगा, इस तो इसको हम जो इस पे किस organism ने अटेक किया किस की वज़े से ऐसा हुआ तो आपको पता होने शाहिए मौल्स जो होते है रहा उनकी वज़े से ये ब्रेड हमारी जो है खराब हो गई है मौल्स का सब्सक्राब मौल्स माउड्स पे। तो इसे बहुत ही मतलब इतने चोटे और इनिसम जिनको कि आप आप ऐसे थे हुआ धे जो भी खराब कर देते है तब आप देख पातों लेकिन आप इनको जिस टाइम में खराब कर रहे हैं तो उस टाइम आप उनको नहीं देख पा रहे हो बिल्कुल बहुत छोटे होते हैं ठीक है और यह फोटोग्राफ किया जाता है एस एक इस्टुमेंट के जरिए से इनको मतलब दिखाया जाता है तो उस का नाम क्या है माइक्रोइसकॉप इन इस चाप्टर में माइक्रोइसकॉप के बारे में डिसकस करने वाले हैं और जो छोटे-चोटे और गैनिसम्स पाए जाते हैं उसकी बारे में पढ़ने वाले हैं ओके चलिए माइक्रोइसकॉप पहला चोप कि हमारा क्या है वैसा इंस्ट्रूमेंट होता है जिसमें कि हम लैंसिस की मदद से बहुत चोटी चीज़ों को हम बढ़ा करके देख लेते हैं तो आपको यह जो दिखाया है यह आपकी बुक में तो सेम फिगर नहीं है शरथ सेमें यह इस फिगर मेन उठाया है तो यह इस फीगर में आपको जो हो आपको जो है बारे में माइक्रोंस्कॉर्ट के दिखाई देंगे इस तब का आपने मै区 और स्सक्राप जो है आपने पने लैभ में देखा होगा इसे आपको भी अपना टेस्ट करने के होंगے या पर तो आपने वह बोल में देखा हो गाँ तो हम इसे जिए बीफ пой लेते हैं यहां कर ले चान पढ़त बरे लेते हैं यहांसे आई पी आई पी बिस प्रम स्कुरता है यहां से टेखा जाता इह पोंद सजो कहिarnos फिर छूरी जैसे हम लोग आपने कभी चैम्हित घ्ड जाता है तो फिर में जा लोग जाता है इस ही के लिए जाता है तो इसी के लिए होता है это ही जाय कर火 मैं जोम करते हैं मतलब इस को गुमा करे जूम किया जाता है, जूम इन ये जूम आउट किया जाता है, यहाँ पर लाइट लेगी है, यह आपका बेस हो गया, यह आपका डाइफ्राब हो गया, तो यह जो है, माइक्रोस्कॉप के अलग लग पार्ट हमें थोड़े से इसको धियान लखना होगा, दो अब् जिस भी चीज को आपका देखना है तो उसको हम अब्जब्य नहीं बोलेंगे, तो बल्के हम उसको क्या बोलेंगे, बई हम इसको क्या बोलेंगे यह हम इसकास्मेड हो यह इसको यह स्पैसमेडे के लिए ह्जेड गी-सकोध-ग ड्यकॉशसी स्लाइट के इसlor हम एलेने के अब कभी जब अपना ब्लड कर निच रगय यह तो आपने देखा होगा कि ब्लड कि दाख निति होता है वह क्या करते हैं वह चपी एक पतलीी सी शीट में रखा जाता है second much thinner sheet of glass called cover sleep is placed over the sample और एक बहुत ही उससे भी पतली जो glass sheet होती है उसको जो जो sample होता है उसके उपर cover sleep के तौर पर इसको place कर देते हैं the cover sleep protects the microscopic object's lens by preventing it from coming into contact with the specimen sample और उसके उपर cover sleep डाली जाती है sample के उपर इसके से डाली जाती है ताकि वो जो microscopic object जो हमारे पास sample है वो sample जो है वो microscope के lens से टचना कर पाया उसके contact में ना आ जाए इस वज़े से हम लोग जो क्या करते हैं slide यानी sample के उपर एक पतली इसी glass sheet रख देते हैं इसके अलावा ये नमोने के लिए बहुती पतले पतल में भी इसको मदद करता है अगर आप एक कंपाउंड माइक्रोस्कॉप यूज कर रहे हैं तो उसके कुछ बैसिक स्टेप से जिने आपको फॉलो करना होगा क्ली मिरर यूजिंग आस ओफ्ट क्लीन क्लोथ इफ रिक्वाइड तो आपको जो मिरर है जहां से आप देख रहे हो उसको सबसे पहले आप एक पतले से सौफ्ट से साफ सुत्रे कपड़े साब इसको साफ कर दीजे ताके आपको कि लिए रिमेज दिखें प्लेस देख्ट विग थैसिमेंड ओ ड्टेज और आप test ब्ल्ट सेंपल यह गिसी बीचीज जो है आपको यहां पर रख देना है की स्लाइड के साथ रिक्ट डेना है ह। It is the focus of the eyepiece and the objective lens with the help from your teacher and what you have to do with your teacher which you have to focus on the eyepiece and with course adjustment you have to adjust the lens we adjust the lens view the slide through the eyepiece and the eyepiece, you can see the slide which is the harmful organism and which is the sample so we have read the microscope let's move on let's move on second topic is types of microorganisms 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 can be found in many ways organisms that are visible only through a microscope are called microorganisms or microorganisms which you can only see from the microscope especially from the compound microscope look, the microscope is used in many different types but the compound microscope which is clean, good and clear so the microorganisms which you can only see from the microscope where the molecular schnellizo that look at the microscope nan pineapple microorganisms microwave micro means very small or microbes it is so small it is so large, that never had a look at the necessary microorganisms are the most abundant organism on our planet और हमारे planet पे, जो microorganisms यो होते हैं, यह बहुत ज्याद़ा amount में पाय जाते हैं, यानि जितने हमारे इंसान जानवर जितने और भी चीज़े सबसे जादा जो microorganisms जीव पाय जाते हैं हमारे planet पे, वह कौन से होते हैं, microorganisms, they are found almost everywhere, वो हर जगा पाय जाते हैं, आईस कोल डीजन, में देख सकते हैं, आप यहां भी तरहएं, होटी स्प्रिंग्स में पाया जारे हैं, देखि यह सब जो जो जी फ़िटी और अब हमारी बोड़ी में बें बादे घ्रमी में बहुत देसर्ट, जेजर्ट तरह देसर्ट के पाया जाते हैं, यह इनसाइड दे जिन्दा आखिए से बुह समय गरोम में जिन्दारी । आप लिए हमारे तरह देखे इसको है बात में लेख पाला था ग्रोल्य एक लाख है और उनल Supreme शफ हाहा भर रहा है छोनी आएजे विड्यो करता है। इनकी कितनी जादा इन्होंने अपनी जनरेशन को इन्होंने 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 इ इनकी language में हम लो क्या हो जो साइन्स के language में बोलेंगे, यह ग्रोनीज में ग्रो करते हैं, ठीके, दे में भी unicellular और multicellular organisms और यह unicellular भी हो सकते हैं, यानि कि एक cell के organisms भी हो सकते हैं या multicellular organisms भी हो सकते हैं, micro organisms can be divided into five major groups, micro organisms को आफ five major group में डिवाइट करो, Bacteria, Protozoa, Fungi, Algae and Viruses वायक्रोगनिजम्स के को जो है फाइफ मेजर गूप में डिवाइट किया गया है Bacteria, Protozoa, Fungi, Algae and Viruses अब हम लोग जो है इनको अलग अलग डिटेल में पढ़ने वाले हैं बारे में पढ़ें कुछ बारे में पढ़ें कुछ प्रोटोजवन्स के बारे में कुछ फंगी, कुछ अलगी और कुछ वायरिस के बारे में Okay, सबसे परले हम लोग क्या पढ़ेंगे बारे में They are among the smallest and oldest organisms on our planet देखें यहां पर आपका दो कोशन जो है objective कोशन आपके डारेक्ली आपको मिल गए कि यह सबसे ज्यादा smallest and oldest Okay, हमारे प्लेनेट के सबसे smallest और सबसे oldest organisms कौन से हैं Bacteria, bacteria are unicellular organisms Bacteria की क्या खासियत होती है कि यह unicellular organisms होते हैं यानि कि एक ही cell के बने होते हैं और अलगलग टाइप के Bacteria आपको पाई जाएंगे अलगलग शेप कि होंगे कुछ रड़ शेप के होंगे यह यह बैसिली जैसे कि जैसे कि for example, Sparical Shape, Vibrio Bacteria हो गया and Spiral Shep Spirula हो गया Lactobacillus bacteria and Streptococcus bacteria are examples of bacteria ज़िसके अब हैं कि Бैक्टिरिया होते हैं इक बहुत ही चौत षहुते हैं तो हमारी प्लाइट के सबसे ож dependent और अर्गनिसम से अर्ग्ट-डाची यज़ बताने हैं वो अर्ग बाझ चाहरे बाधाने हैं जमते हैं पाया जाते हैं वो अलग बाधाई हैं तो उसके जो बैक्टिरिया होता है वो इस्पारिकल शेप का होता है विभीऊ है कने स्पाइरल का स्पायरल एक है पाई पैक्टिरिया रिप्टॉ टैट तैसे फैरल शैप का हो स्से एह था बैक्टीरिया लाग भी छशी बेक्टिरिये के बारे बता दी यहां पी जो मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं आपके लिए ताकि आप जो इनको ध्यान में रिखें कुछ पॉइंट्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं अब बेक्टिरीया होते हैं वाट्रिया पाया जाते हैंगogy बार्त्र ऊद्स भी बेक्टिरिय टो इसे आरियास में ज्यां जहांपे की ravक पलार्या स्चति का। जहांना ब्यांपर नृटिक नहीं संद्धुमों स्टेग्नेट फ्रेश वाटर इंटेज़ और उुसमें जो वाटर हैं और स्टेजनेग स्ट्हृटिकें model इर सब्स कर्दाया है ini यह अरम स्पाय जाता हूं पाइजानारीरशन ओभाएटिक टीने करा छोर। जो कि हमारी हेल्थ के लिए, उसके लिए काफी जादा पाइदे मोद और्नें पोर्दे लेखुल्विकThe है, वंकत एक तो भूझ कॉमन प्रॉब्रा इंपने हैं । ऊप画 सुछky办강 लेखुल्डं करनेなら के निया। थ्रोट ग्लें वाला रीजन और हमारी स्किन पर पाया जाते हैं अच्छा आप मुझे बता सकते हैं कि स्ट्रेप्टो कोकस बैक्टिरिया जो है वो कौनसी डिजीज कोज करते हैं Can you tell me? मैं आपको बता देती हूँ जो स्ट्रेप्टो कोकस बैक्टिरिया जो होते हैं यह हमारी बॉड़ी में इनकी वज़े से हमारी बॉड़ी में जब निमोनिया होता है तो उसमें स्ट्रेप्टो कोकस बैक्टिरिया की वज़े से ही होता है A gram of soil contains about 40 million bacteria अगर आपने 1 gram soil का लिया है तो उसमें at least 40 million bacteria जो होते हैं वो पाया जाते हैं इस वज़े से हमें का जाता है कि जब भी आप कोई भी काम करें खाना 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 या कोई भी काम करने जा रहे हैं तो आप उससे पहले अपने हाथों को अच्छे से दूलिए हैंड वाश का यूज़ करिए Okay, protozoa There are small group of animal like unicellular organisms अब हम सेकेंड जो हमारा है वो क्या है protozoa There are group of animal like unicellular organisms यह ऐसे animals का group है जो की unicellular organism यह एक ही cell के बने हुए होते हैं Amoeba, Paramecium and Uglyna are examples of protozoa तो इसके कुछ जो protozoa के examples हैं वो उसमें Amoeba, Paramecium and Uglyna आगिया Okay, तो आप इनको याद रखेगा चलिए, आगे चलते हैं फंगी They are a group of single-celled organisms जो यह फंगी जो होते हैं यह single-celled animals के organisms के group होते हैं फंगी में भी either microscopic and new cellular for example yeast and malts जो फंगी होते हैं यह यह तो microscopic भी हो सकते हैं यह यह तो नहीं बलकि यह microscopic होते हैं और unicellular भी होते हैं जो फंगी होते हैं आप उनको अपनी आखों से भी देख सकते हैं for example yeast and malts तो unicellular में आपका yeast and malts और microscopic और यह microscopic भी होते हैं and multicellular भी होते हैं for example mushrooms and toddy stools जो mushroom और toddy stools जो होते हैं यह आप इनको जो हैं अपने घर के आसपास भी देख सकते हैं अगर आपके आसपास थोड़े सी जंगल बगर होगी तो वहाँ पर आप देख सकते हैं यह mushroom लकडियों पर उख जाते हैं और toddy stools यह भी mushroom ही की तरह होते हैं बट थोड़े से chlorophyll आप देख रहे हैं इनको यह chlorophyll होते हैं All fungi lack chlorophyll and drag their nutrition from decaying matter जो सभी fungi होते हैं उनमें chlorophyll नहीं होती है chlorophyll and drag their nutrition from decaying matter क्या देख subsid was यह spirit फुब्रेशन हैं बार्ष्ट्रोप्रप्रम्नेंट्रेशन हैं क्लोरुफिल नहीं पाई जाता है और अपको बता कि शल्व में उन्हें स्क टूरुफिल यह अख सुछेटाएं वह उन्हें ख़ते हैं यह फंगी होते हैं यह हैट्रोट्ट होते हैं यह कोई भी डिकैंग मेटर होगा ना कोई भी ऐसी चीजे जो खराब होने वारी है जैसे कि एक लकडी है लकडी में अगर आप जादा पानी डालोगे तो और वह लकडी जो है इस पर प्राइमर वगर नहीं मारा हुआ है या उस मतलब इसको उसके उपर उसको प्रेवेंट नहीं किया गया किसी भी दूसरे माटेरियल से तो उसमें जो है यह आपको मश्रूम दिखाई दे देंगे तो यह वहां पर निकल जाते हैं और जो वह लकडी जो खराब हो रही है वो उससे अपना नुट्रिशन लेना Cetitroit not all fungi and algae are microscopic some of them are quite large जो जो भी फंगी और अल्गी हैं, मैंना को बताए कि यह सभी के सभी माइक्रोस्कॉपिक नहीं होते हैं, बल्कि कुछ इन में बड़े बड़े होते हैं, जैसे कि आप मुष्रूम को देख रहे हैं, आप इनको और सीवीड इनको अपनी आख से देख सकते हैं, और फंगी के अजिया मैं पढ़े डोगी के शाता है, बारे जाख सखने जाता है और और का एक ने अपना खूद बनाएं, यानिके ओल्टोप्स हैं, दे में भी उनिचलूलर भी हो सकते हैं, for example, क्लेमाइड, दोमोनस और मल्टिचलूलर, for example, सीवीड, और कुछ मल्टिचलूलर भी होते हैं, सीवीड, यह समुद्री घासी से हम कहते हैं, यह बहुत ही जादा इंपोर्टेंट होती हैं, इनके हम यूज जो है, डियूज भी करते हैं, और भी बहुत सारी चीजों में लेबाटरी में इसका भी उसका बहुत यूज किया जाता है, यह जो हैं, कोलोनीज में रहना पसंद करते हैं, तो हमने देखे हमने बैक्टिरिया, प्रोटोजवा, फंगी, अल्गी के बारे में हमने पढ़ लिया, अब हमारा क्या बचकिया है, वाइरस, वाइरस के बारे में आपको पता भी होगा, कुछ वाइरस जैसर की कोरोना जैलते हैं, they are so small that they can be seen using ordinary compound microscope, यह इतने छोटे होते हैं, कि आप इनको normal ordinary compound microscope होते हैं, आप उनसे भी इनको नहीं देख सकते हैं, बलके आपको इनके लिए special microscope, special compound microscope लेकर क्या ना होगा, जिनसे कि आप इनको वाइरस को देख सकते हैं, they are usually studied with the help of powerful microscope called electron microscope, तो अब इनको study करने के लिए, इनको डूडने के लिए, इनको search करने के लिए, इनको देखने के लिए, हम बहुत ही powerful microscope लेकर के आते हैं, जिसको क्या बोलते हैं, electron microscope, viruses 2.4 are hard to easy, hard to classify as living or non-living as, जो viruses होते हैं, आप इनको living भी कह सकते हैं, और non-living भी कह सकते हैं, इनका क्या र होता है कि यह जब नॉर्मल ऐसे एंवर्मेंट में रहते हैं, ऐसे खुले आ रहते हैं, तो जब यह डॉर्मेंट स्टेज में रहते हैं, मतलब यह कि यह नन-living की तरह रहते हैं, जैसे यह किसी बोड़ी के कॉंटेक्ट में आते हैं, फोरन यह मतलब जिन्दा हो जाते हैं वहाँ पर आपने रिप्रडॉक्शन करते हैं वहाँ पर अपनी बिल्कुल उस अरगनिसम को हाम करते हुए उसके अंदर से निट्रेशन को लेते वे अपनी जन्नेशन बढ़ाते हैं और उसको हाम करते हैं On their own, they show no sign of life. और ये खुछ जो है, मतलब अपने आप में ही, अगर आप इनको खुले एंवामेंट में रखे होगे, तो ये ना, इनके अंदर कोई भी आपको साइन दिखे गा ही ने, कि ये जिन्दा है या मरे में. However, they reproduce inside the cells of organisms, such as plants, animals, or bacteria. लेकिन जैसे ही ये किसे organisms, जैसे कि plant, ये animals, ये bacteria के contact में आये, उनके अंदर गुज गये, फोरण ये अपना reproduction इस्ट्राट का देते हैं, तो आप इनको non-living भी कह सकते हो, ये living भी कह सकते हो, ये इनके बीच का भी कह सकते हो, तो ये को मुजएक वाइरस ही, TME, ये बहुत ही important virus, and human immunodeficiency virus, HIV virus, ये किसमें पाया जाता है, जब AIDS होता है किसे बंदे को, तो उसमें human immunodeficiency virus, इसकी full form आप याद रखेगा, कि ये वाइरस जो होते हैं, कुछ वाइरस के एक्जांपल से, जो कि बहुत ही खतरनाक होते हैं, they widely fed, avian flu and swan flu are also caused by viruses, इसके अलावा, जो avian flu and swan flu के बारे में आपने सुनाई होगा, ये जितने पर flu होते हैं, ये सभी वाइरस की होते हैं, ओके तो हमने viruses के बारे में क्या पड़ा कि वाइरस जो होते हैं, एक तो बहुत ही छोटे होते हैं, इतने छोटे होते हैं, कि आप इनको ordinary compound microscope से नहीं देख सकते, दूसरी बात है है, कि आपको इनको देखने के लिए electron microscope का यूज करना होगा तीसरी बात यह है कि वाइरस जो होते हैं इनको यह तो आप नहीं living categories में रख सकते हो और नहीं non living categories में रख सकते हो लेकिन जब यह किसी organism के contact में आते हैं तब यह लिब हो जाते हैं और जब यह normal लेते हैं तो तब यह non living की तरह रहते हैं और कुछ वाइरस जैसे की TMV वाइरस हो गया टूबको मुझाग वाइरस देखे आप जिसे नहीं देख सेटे हैं यह तो बाको के पतों में होता है तंबाको जो सारे लोग कंस्यों करते हैं बहुत ही सादा हांफुल होता है वो लाइफ के लिए अगर आप इ खुदा नकरे कि उसको जो है कैंसर वगर हो बट उसको कैंसर की संभावना बहुत ही जादा हो जाती इसके लाग़ हुमन इम्मिन डिफिशेंसी वाइरस बहुत ही खतरना के एड्स वाइरस से इसको भी आप आपको ध्यान रखना होगा यह यह बहुत ही कॉमन वाइरस जो कि आपको यह बहुत है तो आपको आपको आपसे यह पूछाजा सकता है कि आप एड्स के वाइरस का नहीं बताइए तक यह कुछ वाइरस के एक्जाम्पल से और उसके अलवाग कुछ जो एवियन फ्लू जो होते हैं यह भी वाइरस की वज़े से होते हैं और को रोना अट नशीज देखों के अलवाइज़ से भी बाइज से हैं इनके शेम्टम्स होते हैं यह नॉर्मली सेम्ही होते हैं तो आपको अकसर नही देखेगा क्या होते है कि चेस्ट पैन एक अपको के सीजिय में दर्द होगा बृत लेग अपको सास लेने में प्रेशानी, इस्प जब आपको अवाइड करने जब यह जान वहरा होता है। यह ज़िया से यह बड़ और भी ज़िया से होते हैं। तो आप जब एंसे इनसे किजिए जब आपको जब आपको आपको इन जानोरों के पास नहीं जाना चाहिए हुआ पर अच्छी से हाथ दोना है। food hygienic and safety, आप जो फूड लेने हैं उसको हाई वो हाईजैनिक और साथी होना चाहिए, शुड यू वेर फेसमास्क इन पॉबिक और पॉबिक में जो है फेसमास्क के बिना आप नहीं निकलिएगा फका गोजको है आप भुब्लु के olduğ yes click on ohum by, law, pट्रोप का और पॉब्लु बाहते है उसकी होतली तो उसे बहुत सारे वाईर सुर्ण फ्लु के होता है वाईरों में इक वायरों से अन्तुय भी यह होता है वो होता है स्वाईन फ्लु कह की इंसे और हड़ता है तो इसके भी स जो सिंटम्स हैं वो क्या है कि भाई फीवर होगा लेक ओफ एपटाइट भूग की कमी हो जाएगी नेजो फैरिंग्स यानिके आपकी जो ना के वो बहेगी सोर थ्रोट यानिके आपके गले में दर्द होने लेगा रेस्परेटरी सिस्टेम में आपको प्रेशानी होगी कफि इन पर फ्लू अगरा हैं जितने भी वाईरसेज हैं इनके जो सिंटम्स होते हैं वो अकसर सेम होते हैं ओके आप कोरोनवारस के बीस्टम्स देखो तो वह भी इससे बहुत जादा सिमिलर होते हैं अब हमारे तीसरे जो टापिक था वो क्या था यूस्फुल माइक्रो ऑगन का गवी ।। यह बिदेग्या करें नीपोल से देखव हैं तो इने के चार 199 रूस ME ढेए सकते हैं तो कसे अख़्ार्सम्स नीप बिदादा मकरणीश के जासें आपसे हैं इने मौ बवार्सेयर किमेंटा से एफे सकते हैं Some of the commercial uses of microorganisms are given below आपको जो है कुछ कमेशियल यूज़ दिकिन दिये गए हैं making curd and cheese जो आप कर्ड बनाते हैं दही बनाते हैं जो अपनीर बनाते हैं तो उनमें हम जो है उनमें जो और्गनिजम्स होते हैं जो और्गनिजम्स उसमें रिप्रोड्यूस होते हैं कर्ड को पैदा होते हैं वो बहुत ही जादा यूस्फुल होते हैं Okay, do you know how curd is made at home? क्या आप जो है अपने घर में कर्ड बनाना कि कर्ड को कैसे बनाया जाता है इसको आप जानते हैं बनाना आप कभी अपने घर में आपकी अम्में बनाती होंगी तो आप उनसे पूछेगा कि आप घर में कर्ड कैसे बनाती हैं Usually a spoonful of curd is added to warm में तो कर्ड बनाने के लिए सबसे पहले क्या बना होगा आपको पहले लेना होगा यहीं कि गरम दूद लेना होगा इस तो कर्ड ओवर नाइट और उसके अच्छे से ठक करके आप ऐसी जगह पे जहां पे की बहुत जादा ना तो थर्ण ओर नाहीं बहुत जादा गर्मी हो तो आप इस जगह जगह जए उसको ठक करके पूरी रात के लिए रगजिए This happens because a protein called casein present in milk cogluate to form curd जब आपने सुपह उसको देखा था तो वो पूरी दही बन गई थी तो दही क्यों बनी इस वज़ेशी क्यों कि मिल्क मैना दूद में एक protein पाय जाता है जिस protein का नाम क्या होता है casein protein So casein protein ने क्या किया कि वो जो एक cogluate कर लई offshore tryin ज्ब आम जौरी प्रॉचिम क्यों अच्टिण पायरह था था Thisब दही लिए थी रिए तो की जिवश भी अड़िय।ा कि अधेस्म ahoraसों कि मिलेए तो एक नदर एक सब्क्तिर्या कि ज़किर्पाया जाता है जिसके घजना महता है। अर इसने उसको लाक्टिक असीर में कonvert का दिया और इसते किया हूग्यान तो लाक्ट्ल मैं कि लाक्टिक इसे के क्या वो का फो भाल पर बाल का बाउर्मेंट वह असीड हो गया और असीड हो गया से घिट कह अदु झाहिए विजए बाल विजए से छोडिक्षिन बाल भ। ब्लियों कि आपकी दही जो है वो कैसे बनाई है The process of conversion of sugar into acid or alcohol by the action of microorganisms is called fermentation और वैसा process in which sugar is changed in acid, convert in alcohol और इसके कोई मसा ना सब कोई अगर इसके क्यों दो माईक्रेशन सा इससे अगर है असे कोई अगर inan खोग तो अग को टॉड़ी देर के बाद अगर ऑई अगर थख़िए रखो तो पीर देर के बाद अगर तो वह घखे हो जो एकड़ एक जो एमांट हो एजो इंगरे बहुला फोला लगने लाता है तो किसकी वह ज़े से हो वह क्या कर language किया भाशा तो हम इसके वज़े से हुआ तो हम इसके बारे में डिटेल ने पड़ते हैं तो देखिए यह फर्मेंटेशन प्रोसेस दिखाए जाए रहे है नेचरल और एडिट शुगर को जो है आप एड कर रहे हैं ठीके किसमें एक येस में अगर एड कर देते हो तो तो वह क्या बना द जाल तो जालेएं नेका कर द्यार के कि वह मंमी और पाई बैया को आपका प्रशाव जाल लेना अ गिलास नेकार चूर इसके बाट से जालें कर देहं बाल पर दाल यह ओए पर आपने लीट लिफ ऐ स्केलिव के लिए पार-गे देमोर पताता एक फिर विपर लुटे लुकर दो झाले लेके लिट लिट दाले जगा लिचेंगा लिए लेके लीड लंडिटर्ब ऑवरनाय य। उसके बाद भाल है उसको आपको चहरडा नहीं है य। वार बार जा करकार आप करर नहीं नहीं। बल्कि उसको पूरी रात के नहीं है। रात में बढ़ को डिकर्णाइ आपको देखना है और सब्सक्राइब करा में को आपका धने णया चार्शिय देखना है tu Carloikum में अब्रणशिय दिन आपका श्यूर्च वसें हमें ही लाँ अश्यद कि कहा दीडिया जो बात कर दिया और वहाँ पे जॉपbeitet को चैसी कि प्र再見 कर दिया जैसे जो जूञे कि में कैसी प्रोटीन था उसको कॉपलेट होने के लिए उसको जबने के लिए ज़रुरती तो उस ने Looks like has a audit ofetos the existence of podia फी दफ्हेंखी जब फोसका कर लीelf तो हमारी दही बनके अरिलिक सुपरविजिशन, सुपरविजिशन रिक्वार और जो यह सब काम करने के लिए क्योंकि भाई आपको दूर भी गरम करना आपको गैस पर जाना होगा और दूसी बात ही है कि आप कितनी आप उसमें दही मिला रहे हो कितने मांट में मिला रहे हो यह सब चीजों के लिए आप किसी बड़ी को भी आप अपने साथ रखेंगे, खुद भी कर लेजाएगा, खुद भी करना चाहिए, आप देख लेए, The production of cheese and paneer, cottage cheese also involve the use of bacteria such as lactobacillus and streptococcus. अगर आप cheese बना रहे हो, या पनीर बनाते हैं, या cottage cheese इसे भी कहते हैं, तो उसके बनती हैं तो उसके अंदर भी कुछ बैक्टिरिया का यूस होता है, जिसे हम कहते हैं, Leptomacillus and Streptococcus Bacteria. Curd and cheese manufacturers also add a substance called rennet, usually obtained from the stomach of young cattle to make the process faster. कर्ड बनाने के लिए या चीज बनाने के लिए हम एकोई substance का यूज करते हैं, जिसे बनाना होता है, Rennet, Rennet जो होता है, जो young cattle होता है, जैसे बहर्स का बच्चा हो गया, तो इसके stomach में एक substance पाया जाता है, जिसे हम बोलते है, Rennet, उसको निकालते हैं, अब उनका निकालने के process जो भी होगा, तो उसको Rennet को निकाला जाता है, और उनको कर्ड में और चीज में एड का दिया जाता है, इस वज़े से ताकि, जो कर्ड चीज भी होती है, जितने टाइम में नरमाली में, जितने प्रेश का दिए में लें कर्ड चीज को थारोते हैं, इससे कम टायम में बन जाती है, जुक जो क्रोसेज को फस्ट करेंक लिए हम the process को फस्ट कर्ने के लिए यह हम रेनट का यूज करते हैं, एडिशन अफ रेनट रिजल इसल इन फोर्मेशन अफ लाक्टिक असीड यानि जब आप रेनट को मिला दोगे तो उसमें लाक्टिक असीड का बनने लग जाता है विच मेंख सब मिल्क मोट असिडिक और जिसकी वज़े से मिल्क वह बहुत ज़ादा असिडिक हो जाता है और जो दही नहीं बन रही थी वहाएं दो तिन गंटे में बन जाती है Okay, making alcoholic beverage. इसके अलावे हम alcoholic beverage पनाने के लिए यानि के जो alcoholic पे होता है ना जो beer वगर होती है तो उसमें भी fermentation का यूज के जाए जात मतलब fermentation प्रोसेश होता है Production of alcoholic beverage such as beer and wine involves fermentation of sugar present in barley and crabs etc. जो alcoholic beverage पनाते हैं जैसे कि beer and wine हो गई तो उसमें भी fermentation का process होता है जो कि barley and crabs पाया जाता है by a microscopic fungus called yeast यानि कि जब alcohol बनाया जाता है, alcohol शराप बनाया जाती है तो उसमें भी उसको बनाने के लिए जो microscopic fungus है जिसे हम yeast कहते हैं उसका यूज किया जाता है और fermentation by yeast produce alcohol and carbon dioxide और yeast के जो fermentation होता है उसे alcohol or carbon dioxide रिलीज होती है हमेल इसे होता है युज कि जा होता है जा रियूविद्व केरण बनाने के में करण प्लोचा किण है तो DRU जो हमेल कि कर भी तो युज कर बनांगे जाता है जो ड्राप के डाप भी ज्या करते हैं उसमें क्या क्या हम भी हम जो घाज मिक्स करके रख दे poziomo थे तो ह новых इस को है किरहें तो है कि लाज ही से लिंपltां इसम से में हैं तो होता है कि उता है कि यह जो इसमें प्रमेंटीशन मांपैशनjakर और अप लिवे जहाता है इसमें अच्छांटार साथ जैसा हमें चाहया दार, yeast converts sugar to alcohol and carbon dioxide तो yeast होता है जो जो सके इसके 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 मिलाए हुई है उसके इसके अजाए उसको आलकॉहल में carbon dioxide में convert कर देता है इस more and more carbon dioxide is produced the dough rises in volume और इसके सही हमाउंट में इसके volume में इससा होता है का यिसकों कि अन्ना येज्ग गिये क्रिंग कशार कि अल्कोल किल्म और कीरल कर रे Цदों मुंकि ऌर भी मतल़ाने इस में बार परभर पॉर्डी होたा है Turns 8거든 क quadrant कि वज़े से आपने कि वैचन में लगता है। परॉस अड्यम डुंजी लिए सब्सक्राइब टो करें ना कि को प्रॉस से मंग जाता है। बंगEC देजल कि दो मिरने कि रखिते हें जाता है। और फर्मिंटेशन के प्रोसेस रुखजाता है, अब यहां पेक्टिविटी है को अब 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 यहां तो अब एक्टिविटी है, तो ऑब जो फिर्मिंटेशन और शूगर रहा है क्या इस नहीं हो रहा है? इसको आपको observe करना है आपको खुद activity करनी है जिसके जरी से हमें पता लगाना है कि बही शुगर में जो fermentation है वो हो रहा है कि नहीं हो रहा है Materials क्या कि चाहिए sugar two tablespoons warm water one cup a balloon empty plastic bottle one liter and active yeast cells आपको यह सारी चीज़े लेनी है stretch the balloon by blowing it up and deflating it a few minutes keep it aside अपको क्या करना है अपकर चाहिए बालोन को पिला ले पर उसको ao to he pastik करने नहीं कि जो जो करने कालनी उसको पुलाने ने पहले कि इतना कड़ा सा होता therapies इसको सॉफ्ट यहां पर मारे चोब मासाद है कि वह सॉफ्ट हो जाए और इसको थोड़ी देर तके रख देना है एज शुगर और यह सेल को जो आपको एक कप में यानि एक गरम पानी के कप में आप इसको मिला देना है और अथे से मिला देना है पूर दे इंट बोटल और ज उसके बाद क्या करना है इस तरीकता से बलून को इसके ओपर अटेश कर देना है यहां पर आपने मिक्सर दिया उसमें बोटल में जो शुगर और यह सेल जो आपको मिल जाएगी मार्केट से वो एक्टिव यह सेल होती है और इसको आपको मिक्स कर देना है और इसके बाद को जहें इसके ओपर ऐसे अटेश का देना है और जो पहरी बात तो यह है कि जो वोल्यूम होगा इसका अंदर जो जितने भी अमाउंट में आपने वाटर गया थे परी बात तो यह है कि यह बढ़ने स्टार्ट हो जाएगा दबलून इन फ्लाट एंड यू के स्मेल एलकॉल मिक्सर इंसाइड बाटल और जो बालून हमारा वह भी फूलना स्टार्ट हो जाएगा और आप बाटल के अंदर अगर आप थोड़ी से अलकॉल की भी खुश्बू आएगी इफ यह पास फिल इंसाइड बालून थो अटेस्ट्यूब कंटेनिंग लाइम बाचर अगर आप एक टेस्ट्यूब लीजे और इस टेस्ट्यूब में जो आपके बालून के अंदर जो गेस फिल हुई ठीक है उसको जो है आप एक टेस्ट्यूब में पास करोगे मतलब जैसे आपने यह पर बालून था तो आप यहां से पकड़ के बालून को आप उठा लेंगे यहां से फमने फिले कばने त्फेस में एक चछलत से नेक झालागे से इसने लगा है उस चलत ऐसे के यहां प्वारे करिये इस प्रूव करती है अगर आप यहां प्रूव करती है तो यह यहां पर प्रूव हो गई कि जो गैस रिलीज हो रही थी वह कर्बन डाइकसाइड की वज़े से ही हो रहेंगी का निकले फर्मेंटेशन ऑफ शूगर यह जो इस ने किया कि अलकॉह और चर्बन डाइकसाइड बना लिया जैसे-जैसे-जैसे-चर्बन डाइकसाइड की मात्र हम देख रहें थी उसकी वोल्यूम जितना हमने डाला था उसमें वह भी इंक्रीस कर दा था तो हमने इस एक्ट वह बनाता है और च बनाता है सिक्षा में कहर राण्या का शुझाड में दूसरे बास है कि ब्रॉरु anthropology and tobacco iis के अलब हम विनेगर कौफी and Tobago में कर दूसरी जिए कि यिन कहल स बड़क्टेटरी अबिर काम करते है it is also used in the process of tea इसके एलाव टी को बनाने में को बनाने में भी इसका यूज के जाता है बैक्टिटिया को यूज होता है making toothpaste, toothpaste बनाने में होता है shells of dye atoms a type of algae are used in toothpaste to give it a gritty texture that helps in cleaning teeth जो dye atoms a type के algae होते हैं उनका use है हम तूज तूज बनाने में करते हैं और इसके वज़े से क्या होता है इसका जो texture होता है वो गिरिटी हो जाता है या किरिकिरा type का हो जाता है और जिसके वज़े से क्या होता है कि हमारी जो अदाने वह काफी साफ हो जाता है Xanthum gum obtained from bacteria Xanthomonas Compasteris is also used to making toothpaste इसके अलवा जो Xanthum gum यानी जो एक bacteria Xanthomonas Compasteris है, इसके बदाने बनाने में किया जाता है इसका भी युज आद रख्यागगगा हो सब्सकता है इसके पूचाज़े तूचाज़े को यहां पर इसके पूछागगगा थागशागगई फेक्टवाई फेक्पाइल फेक्पा तो उसमें the fermentation process होता है The tiny holes seen in these food are created by carbon dioxide and forming like form during fermentation जो आरो इन फूर्ट में छोट चोटी होल दिखाई देंगे तो वो किस वज़े से होते है, वो carbon dioxide की वज़े से होते है और carbon dioxide कि रिलीज होता है, तो जब fermentation process होता है तो तो उसमें the carbon dioxide release होती है तो उस वेज़े से आपको उसमें tiny house निखाए पड़ेंगे ओके चलिए आज की वीडियो यहीं तक I hope so आपको सारी बाते समझ में आ गई होंगी देखिए वीडियो काफी लंबे हो गई है बच बहुत ही जादा important है चैक्टर भी आपको important है आपको पहले ही कहते है कि आपकी वीडियो हो सकता है एक आर तक हो जाए तक मिलते इन ले वीडियो में अगे अगहरा हो माई चैनल पयå सब्सक्राब किज़ें